इस न्यूज के प्रायोजिक है AG स्पीड दर्द भगाए फुल स्पीड कॉलेज में कैसे तुम्हें उठाकर मैंने प्रोपोस किया था जब खुश्यों की कम होने लगे स्पीड तो काम आए AG स्पीड सिंदगी की कभी कम ना हो स्पीड हमेशा साथ रखिए AG स्पीड दर्द भगाए फुल स्पीड चार कंड में जब दूर दूर तक बच्चा रोता है तो मा कहती है कि बेटा चुप हो जा नहीं तो पचंड बहुमत वाली बीजेपी सरकार के मुक्यमंत्री रगवर दाश जी सत्ता की हनक दिखा देंगे इस अहीं तो कहते हैं सत्ता की हनक मुक्यमंत्री साहेब मुक्यमंत्री साहेब आपका तो जवाब ही नहीं सीम है जनता के लिए सीम है जनता के द्वारा और सीम की जनता के बीच ऐसी भासा वा भाईबा मुक्यमंत्री जी विरोधियों के लिए गुस्सा हम भी समझते हैं लेकिन ताकत के नशे में इतना भी क्या चूर हो जाना कि जुबा का बैलेंसी बिगड़ जाए विरोधियों पर निशाना साधरे के चक्कर में सीम ने अपना ही काम तमाम करवा लिया लेकिन सीम साब के चैर पर सिकन तक नहीं आए जो सिकन आ जाए तो सीम कैसे आए भी क्यों प्रचंड बहुमत वाली सरकार में जो बैठे हैं दरसल मुखमांति रगुवर दास संथाल पर निशाना साथ रहे थे वो कहना चा रहे थे कि गरीबी नारे से समाप्त नहीं होगी कुछ लोग सिर्फ आदिवाशी और मूलवासी के नाम पर जनता को बुर्ख बनाते हैं लेकिन ये कहते कहते सरकार की जुबा फिसल गी सियम साब को भली गलती ना लगती हो लेकिन विरोगियों के निशाने पर तो आहीं गए हेमन सोरेन ने कह दिया सियम के विदाई के बेला नस्दीक आ गई है जारकन की जनता कभी माफ नहीं करेगी लेकिन सियम साब तो बोलते चले गए बे परवाब बे धणक किसी से कोई मतलब नहीं लेकिन मुखमंती रगवर्दास जी एक बाठंडे दिमाग से सोचिए कि आप अपने भाशन में कितना पड़ा बवाल कराएं और इससे आने वाले चुनाओं में आपको कितना फर्क पड़ेगा पट्टा से भारत के लिए आशीश पराशा के साथ राची से सन्नी सरत की रिपोर्ट